हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं the moon and operation. और देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं बहुत ग्रेट एनर्जीज़ की बात नहीं करते हैं। ऑपरेशन का कार्ड कहीं किसी फीलिंग, किसी इमोशन को किसी लेवल पे सप्रेस करने की बात करता है और उसकी वजह से या इन जनरल ही एक प्रेशर की भी बात करता है। और मून का कार्ड कहीं कन्फ्यूजन की बात करता है, कहीं you know directionless feel करने की बात करता है, फियर और इनसिक्योरिटी की भी बात करता है। तो सबसे पहली बात Sagittarius इन कार्ड्स को देख के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना, क्योंकि टैरो गाइडेंस के लिए होता है और इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप इन चीज़ों को किसी लेवल तक अवॉइड भी कर सकते हैं। और दूसरी बात, वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले या फिर बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और देखिए स्पेसिफिकली ऑपरेशन के कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक थकावट मन ही मन आप महसूस कर रहे हैं, या तो आप ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रहे हैं या फिर हो सकता है कि किसी चीज़ के लिए आपने बहुत एफर्ट किया और उस तरीके से आपको एक पॉजिटिव आउटकम नहीं मिल रहा है। और देखिए ये दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहीं सबके लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। और कहीं देखिए थोड़ा सा एक रिस्ट्रिक्टेड सा भी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जैसे कि you know आप खुल के चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं, खुल के कुछ नहीं कह पा रहे हैं। और देखिए मून का कार्ड भी अगेन मैं कहूँगी इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक फियर इनसिक्योरिटी की बात करता है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Sagittarius की जो हमारा माइंड होता है वो नेगेटिव थॉट्स के लिए बहुत बहुत फर्टाइल होता है। जैसे ही एक नेगेटिव थॉट आता है हमारे माइंड में, वैसे ही ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होती है और फिर हम अपनी ही क्रिएट करी हुई नेगेटिविटी में गुम होके रह जाते हैं। हम क्लियरली चीज़ों को नहीं देख पाते, हम कंफ्यूज होते हैं और ऐसे में देखिए हमारे डिसीजंस, हमारे चॉइसेस भी गलत होते हैं।
और देखिए ऑपरेशन का कार्ड जैसे कि मैंने आपको बताया लिमिटेशंस और रिस्ट्रिक्शंस की बात करता है and most of the times जो भी लिमिटेशंस और रिस्ट्रिक्शंस हमारी लाइफ में होती हैं वो हमारी खुद की ही क्रिएट करी हुई होती हैं, या मैं कह सकती हूँ कि हमारे ही थॉट्स की वजह से होती हैं। एंड जब आप इन थॉट्स को थोड़ा सा पॉज करके ऑब्जर्व करते हैं और क्वेश्चन करते हैं तो ये थॉट्स खुद ब खुद ही गायब हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर किसी भी चीज़ को लेकर आपके मन में ये थॉट आ रहा है कि कहीं आप फेल तो नहीं हो जाएंगे, कहीं आप फेल तो नहीं हो जाएंगे, और अगर बार-बार आप अपने ही मन में इस चीज़ को रिपीट करेंगे, बहुत ज़्यादा महसूस करेंगे, तो यकीन मानिए अगर आपको फेल नहीं भी होना होगा तो भी आप फेल हो जाएंगे। क्योंकि देखिए माइंड बहुत पावरफुल होता है। और एक कोटेशन भी है, whatever you can conceive believe achieve, और आपका माइंड इसी को ही कंसीव करता है, इसी को ही बिलीव करना शुरू कर देता है, और अगेन मैं कहूँगी इसी को ही अचीव कर लेता है। और इसी थॉट को अगर आप थोड़ा सा क्वेश्चन करें कि भाई जब आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप मेहनत कर रहे हैं, तो क्यों आप फेल होंगे, आप पास भी तो हो सकते हैं ना। और अगर आप अपने मन को बार-बार बोलते हैं डेफिनेटली मैं पास होऊंगा क्योंकि मैं मेहनत कर रहा हूँ, मैं एफर्ट कर रहा हूँ, तो देखिए आपकी एनर्जीज चेंज होंगी, आप बेटर फील करेंगे और आपको बेटर रिजल्ट्स भी अपनी लाइफ में मिलेंगे। तो देखिए ऐसे आप अपनी एनर्जीज़ को शिफ्ट कर सकते हैं और अपनी लाइफ में पॉजिटिव आउटकम्स भी आप ला सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं wheel of fortune reverse and dispersion. और देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड टैरो में कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, स्पीड की बात करता है, तेज़ी से आगे बढ़ने की बात करता है। और इस वीक आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है। तो इन्हीं चीज़ों से लेकर कुछ इश्यूज़, कुछ मसले इस वीक रह सकते हैं, स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में। कुछ लोगों के लिए लिटरली ट्रैवल से रिलेटेड अगेन कुछ इश्यूज़ होंगे। आपके ट्रैवल प्लान्स या तो डिले हो रहे हैं, पोस्टपोन हो रहे हैं, या फिर आपके व्हीकल से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं। और इन जनरल के लिए देखिए हो सकता है कि आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आप नहीं बढ़ पा रहे हैं किसी सिचुएशन में, किसी चीज़ में थोड़ा सा आप अटका हुआ महसूस कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जितनी स्पीड आप अपनी लाइफ में चाहते हैं चीज़ों को लेके, उतनी स्पीड नहीं आ पा रही है। और देखिए यहाँ पे डिस्पर्जन के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो इस कार्ड में बहुत ही क्लियरली लिखा हुआ है डिफ्यूज़ नेगेटिविटी। तो देखिए हो सकता है कि थोड़ा सा आप इसी वजह से मन ही मन नेगेटिव हो रहे हैं। और यहाँ पे मून का कार्ड भी कहीं नेगेटिव एनर्जीज़ की बात करता है। तो देखिए यहाँ पे डिस्पर्जन का कार्ड हो सकता है कि आपको गाइडेंस दे रहा है कि इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि नेगेटिव एनर्जी आप अपने अराउंड ना क्रिएट करें। और अगर आप बहुत रिजिड किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, बहुत फिक्सेटेड किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, तो उसको भी आपने चेक करके करेक्ट करना है, क्योंकि क्या होता है ना, जब बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ को लेकर अगेन मैं कहूँगी हम रिजिड हो जाते हैं तो हम बाकी ऑप्शंस को नहीं देख पाते हैं, बाकी चॉइसेस को नहीं देख पाते हैं और फिर से मैं कहूँगी कि हमारे डिसीजंस, हमारे एक्शंस रॉन्ग हो जाते हैं, जिसकी वजह से आगे चल के हम परेशान होते हैं। तो देखिए इस चीज़ का भी आप ख्याल रखें। और व्हील ऑफ फॉर्चून सिर्फ इसी वीक के लिए मूवमेंट से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ की बात करता है। नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा, नई चीज़ें आपकी लाइफ में लेकर आएगा। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्पेसशिप का कार्ड है और ये कार्ड कहता है don't be afraid to sing. तो देखिए यहाँ पे सिंग लिखा हुआ है, लेकिन इस कार्ड की एनर्जीज़ हैं कि जो भी आप करना चाहते हैं उसी से रिलेटेड अगेन कुछ भी फियर्स इनसिक्योरिटीज़ हैं तो उनको आपने ज़रूर ज़रूर इस वीक ओवरकम करना है। तो देखिए ओवरऑल ही इस रीडिंग में कहीं नेगेटिव एनर्जीज़ या फिर एक फियर या फिर एक you know डर रिप्रेजेंट हो रहा है। और देखिए फिर से मैं कहूँगी Sagittarius, ये हमारी ही क्रिएशन है और थोड़ी सी कोशिश करके हम इन एनर्जीज से अपने आप को बाहर निकाल सकते हैं और जैसे ही हम ऐसा करते हैं हम बहुत अच्छा फील करते हैं। तो जो भी डर, जो भी इनसिक्योरिटीज़ आप महसूस कर रहे हैं, अगेन उनको ओवरकम करें और जो आप करना चाहते हैं उनको बिंदास होके आप करें, उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स आप ज़रूर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।